Hello Taekookers babies, welcome to my channel. Guys आज मैं आप लोगों के साथ taekook fan fiction when a cold billionaire treated his pregnant husband as a slave because he is mute के पार्ट नाइन एक्सप्लेन करने वाली हूँ। सो लेट्स गेट स्टार्टेड. जैसे ही तेयंग पेपर पर साइन कर देता है, डॉक्टर इमीडिएटली सर्जरी करना स्टार्ट कर देता है। बाहर सब बहुत टेंशन में इमरजेंसी कमरे के बाहर खड़े थे। दस मिनट बाद एक नर्स बाहर आती है। नामजुन नर्स को बुलाकर बाहर रुककर पूछने लगता है, नर्स अंदर क्या चल रहा है, सब कुछ ठीक तो है ना? नर्स कहती है, आप लोग मुझसे इतने सवाल मत पूछो, पेशेंट की हालत ठीक नहीं है, हमें और ब्लड की ज़रूरत है, ऊपर से पेशेंट बेहोश हो गया है। नर्स के बातें सुनकर तेयंग शॉक्ड हो जाता है। उसके दिल में पेन होने लगता है। ते अब ये सब के लिए खुद को दोष देने लगता है और खुद को दोषी मानने लगता है। मिसेस जियोन और मिस्टर जियोन के हार्ट भी अब प्यार से बीट करना बंद कर दिया था। नामजुन कहता है, और बेबी, क्या उसका हार्ट बीट अभी भी चल रहा है? नामजुन के वर्ड सुनकर जोंगकुक के पेरेंट्स एंगर में नामजुन के तरफ देखने लगता है। नामजुन कहता है, आप लोग मुझे गलत समझ रहे हो, मैं सिर्फ अनबॉर्न बच्चे के लिए परेशान नहीं हूँ, मैं कुकी और बेबी दोनों के लिए परेशान हूँ। मुझे पता है ते ने पेपर्स पर साइन कर दिया और कुकी को सेव करने के लिए कहा, क्या पता कुकी और बेबी दोनों सेफ रहे। तयंग इमरजेंसी कमरे के अंदर आ जाता है। डॉक्टर उस पर गुस्सा करने लगता है। तयंग डॉक्टर से रिक्वेस्ट करता है ताकि उसे अंदर कुकी के पास रहने दे। तभी उनमें से एक सीनियर डॉक्टर कहता है, मिस्टर किम, हम आपको अंदर रोकने के लिए अलाउ नहीं कर सकते। सिचुएशन नॉर्मल होता तब बात अलग थी, लेकिन आपके हस्बैंड बेहोश है और बहुत क्रिटिकल कंडीशन में है, इसलिए बेबी आने में अभी भी चौदह दिन रहने के बाद भी हमें उनके सर्जरी करना पड़ रहा है। उम्मीद है आप समझ गए मेरी बात। प्लीज़ बाहर जाकर इंतज़ार कीजिए, आपके यहाँ रहने से हमें काम करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगा, आप इसे सहन नहीं कर पाओगे, प्लीज़ लीव। तेंग फिर भी बाहर आने के लिए राज़ी नहीं था। गार्ड अपने साथ तेयंग को बाहर लेकर आता है। जिमिन ते पर गुस्सा होकर कहता है, अगर तुम कुकी से सच में प्यार करने लगे हो और अपने बेबी को भी सेफ देखना चाहते हो तो डॉक्टर को परेशान करना बंद करो, उसे सेफली बेबी को जन्म देने दो प्लीज़। तेयंग एंगर में जिमिन का गला दबा लेता है। जिमिन तेयंग के हैंड अपने गले से हटाने की कोशिश करता है, लेकिन ते इतनी टाइटली उसका गला दबा कर रखा था जिमिन उसका हाथ हटा ही नहीं पा रहा था। जिमिन सांस नहीं ले पा रहा था। नामजुन, जीन और योंगी देखो जिमिन से अलग करता है। जिमिन कहता है, अगर बेबी ना रहा तो इस शादी से जुड़े रहने का कोई मतलब नहीं बनता है। जिमिन अपने मॉम के तरफ देखकर फिर से कहता है, मॉम आप अपनी वर्ड से पीछे मत हटना। कुकी उसके साथ सिर्फ बेबी के लिए है, क्योंकि कुकी नहीं चाहता था कि उसके बेबी फादर के बिना रहे। अगर बेबी आज नहीं बचता तो आपको अपनी वर्ड रखना पड़ेगा। कुकी तेयांग से डिवोर्स लेगा, आप दोनों उसे सपोर्ट करेंगी। उसने कुकी को बहुत टॉर्चर किया। जिन कहता है, जिमिन तुम जब भी बात करते हो गलत क्यों बोलते हो? तेयांग उससे प्यार करता है और कुकी भी। ये डिसीजन लेने का हक सिर्फ उन दोनों के पास है। अभी समय है कुकी और बेबी के लिए प्रे करने का। दो घंटे के बाद फाइनली जोंगकुक को होश आता है। होश में आते ही जोंगकुक आँख खोलने से पहले अपने हैंड रेज कर अपने लोअर एब्डोमेन को टच करने की कोशिश करता है। तभी तेयंग बहुत ही जेंटली जोंगकुक के हैंड ग्रैब कर उसे टाइटली होल्ड कर लेता है और कोल्ड वॉइस में कहता है, बेबी ठीक है। जैसे ही जोंगकुक तेयंग के वॉइस सुनता है वो तुरंत अपने आंखें खोल लेता है। जोंगकुक के आंखों से पता चल रहा था कि वो अभी तेई से बहुत कुछ कहना चाहता है और बहुत कुछ पूछना चाहता है। तेयंग अपने दोनों हथेलियों के बीच में जोंगकुक के हाथ कसकर होल्ड करके कहता है, हमारे बेबी को कुछ नहीं हुआ है, वो ठीक है, क्या तुम उसे देखना चाहते हो? अब जोंगकुक थोड़ा राहत महसूस करता है। जोंगकुक साइन लैंग्वेज में कहता है, बेबी कहाँ है, उसे मेरे पास लेकर आओ। तेयंग कहता है, कुकी बेबी को मैं यहाँ नहीं ला सकता, उसे ऑब्जर्वेशन में रखा है। बेबी चौदह दिन पहले आ गया है, इसलिए उसे वन वीक तक अंडर ऑब्जर्वेशन में रखना होगा। जोंगकुक इशारा कर नर्स को अपने पास बुलाकर उनसे पूछने लगता है, क्योंकि उसे अब तेयंग पर भरोसा नहीं हो रहा था। नर्स को उसके बात समझ नहीं आती। जोंगकुक के आंखों में आंसू आने लगता है। उसे लगा ते उसे झूठ बोल रहा है। जोंगकुक अपने बेली पर हाथ रखकर रोने लगता है। उसे फिर से दिल में पेन होने लगता है। तभी मिसेस जियोन अंदर आ जाता है। जोंगकुक अपने मॉम को देखकर और भी ज़्यादा रोने लगता है। मिसेस जियोन उसे गले लगाकर कहती है, बच्चा ठीक है और हेल्दी है, उसे कुछ नहीं हुआ है, बस कुछ दिन ऑब्जर्वेशन में रखना पड़ेगा। रोना बंद करो, अभी तुम चल नहीं सकते, तुम बहुत वीक हो, कल बेबी से मिल लेना। जोंगकुक कहता है, अगर बेबी ठीक है तो मैं उसे अभी क्यों नहीं देख सकता? मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। योम्मा मैं चल सकता हूँ। योम्मा मैं अपने अपने बेबी को अपने आंखों से एक बार देखना चाहता हूँ कि वो ठीक है या नहीं।
तेयंग तुरंत उसे अपने बाहों में उठा लेता है, जिससे जोंगकुक शॉक हो जाता है। नर्स कहती है, सर ये आप क्या कर रहे हो, उन्हें बेड पर लेटा दीजिए। तेयंग जोंगकुक के आंखों में देखते हुए कहता है, तुम बेबी को देखना चाहते हो ना? जोंगकुक ते के बात पर नोट करता है, ठीक है मैं तुम्हें बेबी के पास लेकर जाऊंगा, लेकिन इसके बाद मैं जो कहूँगा तुम वो करोगे, ज़्यादा जिद्दी नहीं बनोगे। जोंगकुक हाँ में अपना सिर हिलाता है। ते कुकी को बेबी के पास लेकर आता है। जोंगकुक बेबी को देखकर शॉक्ड हो जाता है। जोंगकुक एक पल बेबी के तरफ देखता है और दूसरी पल में ते को अपने बिग डोई आइज से घूरने लगता है। तेयंग कहता है, क्या हुआ baby boy, are you okay? Jungkook Taeyang के शोल्डर पर टैप करके साइन लैंग्वेज में कहता है, मुझे नीचे उतारो, मैं खुद चल सकता हूँ। अगर इतने महीनों से बेबी कैरी करके चल सकता हूँ मैं, तो आप खुद को भी कैरी कर सकता हूँ मैं, तुम्हारी हेल्प की कोई ज़रूरत नहीं है। तेयंग कहता है, लेकिन मैं तुम्हें नहीं छोड़ सकता। जोंगकुक कहता है, तुम मुझसे बेबी को छीनना चाहते हो है ना, इसलिए तुम मुझसे ऐसे बात कर रहे हो। तेयंग कहता है, I am sorry love, past में मैं तुम्हारे साथ जो कुछ भी किया उसके लिए सॉरी, प्लीज़ मुझे माफ़ कर दो, प्लीज़ फॉरगिव मी, मैं तुमसे बेबी को नहीं छीनना चाहता। जोंगकुक कहता है, मेरे दिल में तुम्हारे लिए कोई नफरत नहीं है। इसे सुनते ही तेयंग बहुत खुश हो जाता है, लेकिन उसके तुरंत बाद कुकी ने जो कहा उससे तेयंग के दिल पूरी तरह से टूट जाता है। जोंगकुक साइन लैंग्वेज में कहता है, और ना ही मैं तुमसे प्यार करता हूँ। फैमिली के सामने हम दोनों एक हैप्पी कपल की तरह एक्ट करेंगे, सिर्फ एक्ट करेंगे। मैं अब बस तुम्हारे साथ इसलिए हूँ क्योंकि मैं नहीं चाहता बेबी तुमसे दूर रहे और तुम्हें मिस करे, तो मेरे साथ प्यार से बात करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तयंग वन वीक बाद अपने बेबी और अपने हस्बैंड के साथ मेंशन वापस आ जाता है। बेबी का ध्यान रखने के लिए तेई चार से भी ज़्यादा नैनीस अपॉइंट किया है। मेंशन में एंटर करते ही नैनीस बेबी को जोंगकुक के हाथ से ले लेता है। जोंगकुक आजुम्मा के तरफ देखता है। आजुम्मा कहती है, सन तुम बहुत लकी हो, यंग मास्टर सच में तुमसे कितना प्यार करता है। यंग मास्टर खुद नैनिस का इंटरव्यू लेकर उन्हें इस काम के लिए सिलेक्ट किया है। अब से बेबी का ध्यान नैनिस रखेंगे। अब रात का समय था। जोंगकुक तेयांग के साथ एक ही कमरे में नहीं रहना चाहता था, क्योंकि जब भी तेई उसके आसपास होता है उसके लिए अपने दिल को कंट्रोल करना बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट हो जाता है, लेकिन उसके पास कोई रास्ता नहीं है। नामजिन अभी भी यही है। तेयंग शावर रूम से बाहर आकर जोंगकुक को जागते हुए देखकर पूछता है, तुम अभी तक सोए क्यों नहीं, क्या तुम्हें नींद नहीं आ रहा?
तेयंग के डीप वॉइस सुनकर जोंगकुक पीछे मुड़ता है उसे देखने के लिए, लेकिन उसने जब देखा ते सिर्फ टॉवल में है और उसका अपर बॉडी नेकेड है। जोंगकुक जल्दी से अपनी आंखें नीचे कर लेता है। अचानक उसे बहुत ज़्यादा पसीना आने लगता है। तेयंग जोंगकुक के फोरहेड पर पसीना देखकर उसके करीब बेड पर जाकर बैठ जाता है और उसे चेक करने लगता है। जोंगकुक तेई को पीछे की ओर पुश कर देता है। तेयंग वर्डली पूछता है, क्या तुम ठीक हो? तुम्हें सर्दी में भी इतना पसीना क्यों आ रहा है? क्या मैं डॉक्टर को कॉल करूं? क्या तुम अनकंफर्टेबल फील कर रहे हो? जोंगकुक बेड से उठकर जाने लगता है। तेयंग कुकी के रिस्ट टाइटली होल्ड कर अपने करीब खींच लेता है। जोंगकुक कहता है, डोंट टच, तुम्हारे साथ अब मेरा कोई रिश्ता नहीं है। तेयंग कहता है, ओ रियली, ऐसा किसने कहा? क्या तुम्हारे पास इसका कोई डॉक्यूमेंट्स है कि हम दोनों के बीच अब कोई रिश्ता नहीं है? क्या हमारी डिवोर्स हुआ है? नहीं हुआ तो कानूनी तौर पर अब भी मैं तुम्हारे हस्बैंड हूँ। चुपचाप यहाँ बैठो, मैं तुम्हारे लैप पर सिर रखकर रेस्ट करना चाहता हूँ। तेयंग फोर्सफुली जोंगकुक के लैप पर सिर रखकर सो जाता है। जोंगकुक तेयंग के तरफ शॉक्ड होकर उसे अपने बिग डोई आइज से घूरने लगता है। उसका माउथ ओपन था। तेयंग इनोसेंटली कहता है, क्या तुम अब भी मुझसे नफरत करते हो? तुम चाहे जितने भी बार बोलो तुम मुझे हेट नहीं करते, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं है, तुम मुझे हेट करते हो। कुकी, क्या तुम मुझे अपने आप को करेक्ट और एक बेटर हस्बैंड बनने का एक और चांस नहीं दे सकते? जोंगकुक मन ही मन सोचने लगता है, तुम हमेशा से मेरे साथ कोल्ड रहे हो, कभी मुझे हस्बैंड नहीं माना। मैं तुमसे प्यार की उम्मीद हर बार करता रहा, लेकिन तुमने सिर्फ मुझे हर्ट किया। तेयंग बात करते हुए एक हाथ जोंगकुक के गर्दन के पीछे रखकर उसे अपने करीब खींचकर उसका चेहरा खुद के बहुत नज़दीक लेकर आता है। तेयंग से क्लोजनेस जोंगकुक को नर्वस महसूस करवा रहा था। जोंगकुक ते को पीछे पुश कर बेड से पिलो उठाकर काउच पर जाकर लेट जाता है। तेयंग कहता है, तुम बेड पर जाकर सो जाओ, मैं काउच पर जाकर सो जाऊंगा। जोंगकुक कोई रेस्पॉन्स नहीं करता। आधी रात तेयंग जोंगकुक को कैरी करके बेड पर लेकर आता है, जब जोंगकुक गहरी नींद में था। तेयंग जोंगकुक के फोरहेड पर किस करके कहता है, गुड नाइट लव, और फिर ते काउच पर जाकर सो जाता है। नेक्स्ट डे तेयंग नींद से उठ जाता है। तेयंग स्लोली आइज रब करते हुए बेड के तरफ देखता है। ते देखता है उसके बेबी बॉय अभी भी शांति से सो रहा है और वो सोते हुए बहुत मासूम लग रहा है। ये पहली बार था जब तेयंग जोंगकुक से पहले सुबह नींद से उठ गया था।
तेयंग क्लोजेस्ट ओपन कर कपड़े निकलने के बाद बहुत ही ध्यान से क्लोजेस्ट क्लोज कर बाथरूम आ जाता है शावर के लिए। बाथरूम डोर लॉक होने की साउंड सुनकर जोंगकुक नींद से उठ जाता है। तेयंग जैसे ही शावर रूम से बाहर आता है, जोंगकुक तुरंत आंखें बंद कर लेता है। जोंगकुक सीक्रेटली तेयंग को चेकआउट करने लगता है। तेयंग फॉर्मल क्लोथ में भी परफेक्ट और हैंडसम लग रहा था। तेयंग को अपने करीब आते देख जोंगकुक गहरी नींद में होने का नाटक करता है। तेयंग बेड के कॉर्नर में बैठकर जोंगकुक के बॉडी टेम्परेचर चेक करने के बाद मॉर्निंग सेक्सी टोन में कहता है, लव वेक अप, तुम्हें टाइम पर ब्रेकफास्ट के बाद मेडिसिन भी लेना है। जोंगकुक बेड पर उठकर बैठ जाता है। वो खुद को बेड पर देखकर बहुत ज़्यादा हैरान था, लेकिन वो समझ गया था कि ते उसे यहाँ लेकर आया होगा। ते उसे देखकर स्माइल करता है, लेकिन जोंगकुक उसे इग्नोर इग्नोर कर बाथरूम के अंदर आ जाता है। तेंग नीचे आकर जोंगकुक के लिए ब्रेकफास्ट टेबल पर इंतज़ार करने लगता है। जोंगकुक ब्लैक टी शर्ट और शॉर्ट पहनकर सीढ़ियों से नीचे आने लगता है। फुट स्टेप की साउंड सुनकर तेंग उस डायरेक्शन में देखता है। जोंगकुक इतना हॉट और सेक्सी लग रहा था कि ते अपने ही हस्बैंड को शेमलेसली घूरने लगता है। तेयंग कहता है, गुड मॉर्निंग लव। जोंगकुक कोई रिस्पॉन्स नहीं करता। लव, तुम ब्रेकफास्ट में क्या खाना चाहते हो? अगेन जोंगकुक कोई रिस्पॉन्स नहीं करता। अब तेयंग के लिए सब बहुत फ्रस्ट्रेटेड हो गया था, क्योंकि उसने कुकी के प्यार और उसका अटेंशन पाने के लिए सब कुछ ट्राई करके देख लिया था, लेकिन जोंगकुक उसे हर बार कोल्डली इग्नोर कर रहा था। तेयंग कहता है, लव, अगर तुम्हें कुछ नहीं चाहिए एटलीस्ट तुम मना तो कर सकते हो ना। जोंगकुक पेपर पर कुछ राइटिंग कर तेयंग के सामने टेबल के ऊपर रख देता है। तेयंग रीड करने के बाद कहता है, ओके मैं समझ गया। कुकी, हॉस्पिटल में तुमने जब बेबी को देखा तुम सरप्राइज्ड दिखाई दे रहे थे बेबी को देखने के बाद, क्योंकि उसे देखने के बाद तुम मुझे बहुत ही अजीब तरह से घूर रहे थे। क्या तुम मुझसे कुछ कहना चाहते हो? जोंगकुक फिर से ते को इग्नोर कर देता है और पेपर पर राइटिंग करने लगता है। तेंग इरिटेट होकर पेपर जोंगकुक के हाथ से खींच लेता है और थोड़ा लाउड वॉइस में कहता है, बात करने के लिए इसका इस्तेमाल मत करो। तुम जैसे आजुमा से बात करते हो वैसे ही मेरे साथ बात करो। जोंगकुक कहता है, हाथ छोड़ो मेरा, मुझ पर हक जताना बंद करो, खुद को मेरे हस्बैंड समझना बंद करो, मैं तुमसे अब प्यार नहीं करता। फिर मन ही मन कहता है, लेकिन पता नहीं क्यों मैं तुमसे नफरत भी ठीक से नहीं कर पा रहा हूँ। बेबी को मैंने अपने टमी में कैरी किया, लेकिन वो तुम जैसा देखता है। जब जब मैं उसे देखता हूँ मुझे उसमें तुम दिखाई देते हो। आ मैं पागल हो जाऊंगा। अचानक तेयांग के टच से जोंगकुक घबरा जाता है और उसके बॉडी शिवर करने लगता है। जोंगकुक अपने थॉट से बाहर आकर तेयांग के तरफ देखता है। तेयांग कहता है, मन में मुझे गालियाँ देना बंद करो, जो कहना है फेस टू फेस कहो। बेबी बॉय, दोपहर को मैं घर पर नहीं आऊँगा, तुम मेरे लिए इंतज़ार मत करना। अब मैं तुमसे सीधा शाम की पार्टी में मिलूँगा, और हाँ, खुद को काम से दूर रखना। जोंगकुक पार्टी के बारे में सुनकर ही डरने लगता है। तो उसे अपने बाहों में होल्ड करके कहता है, डोंट वरी, मैं सब संभाल लूँगा, इस बार कोई मिस्टेक नहीं होगा। तेई जाने से पहले जोंगकुक के फोरहेड पर किस करने के लिए आगे बढ़ता है, लेकिन जोंगकुक उसे पुश करके लिविंग रूम से भाग जाता है। जोंगकुक अपने कमरे में taekook को अपने बाहों में होल्ड करके बैठा हुआ था। तभी डोर पर नॉक होता है। थोड़ी देर बाद आजुम्मा नैनीस के साथ कमरे के अंदर आ जाता है। उनके हाथ में बहुत सारे शॉपिंग बैग थे। आजुम्मा नैनीस से कहती है, taekook को उसके कमरे में लेकर जाओ और उसे सुला दो। जोंगकुक क्वेश्चनिंग लुक से आजुम्मा के तरफ देखने लगता है। आजुम्मा कहती है, शॉपिंग बैग के अंदर आपके लिए पार्टी के क्लोथ है जो यंग मास्टर खुद आपके लिए सिलेक्ट किया है। जोंगकुक कहता है, घर पर पार्टी किस लिए रखा है और मुझे क्यों पार्टी ज्वाइन करना है? आजुम्मा कहती है, चलो मैं तुम्हें तैयार होने में हेल्प करती हूँ, पार्टी taekook के जन्म के खुशी में रखा है। जोंगकुक खुद पार्टी के लिए तैयार हो जाता है। शाम को सभी गेस्ट पार्टी वेन्यू में पहुंच चुका था। सब जोंगकुक और बेबी के लिए इंतज़ार कर रहा था। तेयंग जोंगकुक को उसके कमरे में लेने के लिए आता है, लेकिन जोंगकुक उसके साथ चलने से मना कर देता है। जोंगकुक आजुम्मा के साथ बाहर आ जाता है। पार्टी में सब ड्रिंक करने और एक दूसरे के साथ गॉसिप करने में बिजी हो जाता है। जोंगकुक सबसे दूर जाकर बैठा था और दूर से ही जोंगकुक अपने हैंडसम husband को घूर रहा था। तभी पार्टी में एक गॉर्जियस लेडी एंटर करती है। सबका ध्यान उस गॉर्जियस लेडी के तरफ जाता है। एक गॉर्जियस लेडी और कोई नहीं, तेयंग के पर्सनल असिस्टेंट मिस्टर जियांग के डॉटर वायन। वायन एक लॉन्ग ब्लू ड्रेस पहनी हुई थी और उसके लॉन्ग हेयर्स उसके बैक को पूरी तरह से कवर कर रखा था। वायन को तेई पर बहुत पहले से ही क्रश था। वायन तेई से बात करने उसके पास आ जाती है। जैसे ही वायन तेयंग से हैंडशेक करने के लिए अपने हाथ आगे करता है, उसके पैर उसके फ्लॉलेस लॉन्ग ड्रेस के साथ अटक जाता है। वायन गिरने वाली थी, तभी तेई उसे गिरने से बचा लेता है। तेयंग के हैंड वायन के कमर पर था और दूसरी हैंड उसके शोल्डर पर था। जैसे ही जोंगकुक ते और वायन को एक दूसरे के नज़दीक देखता है, जोंगकुक मन ही मन कहता है, वाह, look at this shameless girl, I don't even touch my husband and you just touch him that easily. मैं अपने husband के करीब नहीं जाता, उसे इतने प्यार से कभी टच नहीं किया और तुमने तो दो सेकंड भी नहीं लिया मेरे husband से चिपकने के लिए।
वायन डेलिकेट स्माइल के साथ कहती है, थैंक्स तेयंग, अगर तुमने मुझे कैच नहीं किया होता तो मैं गिर जाती। तेयंग मिरर के थ्रू जोंगकुक को अपनी ओर जेलसी से घूरते हुए देख लेता है। तेयंग जोंगकुक को और भी ज़्यादा जेलस फील करवाना चाहता था। तेयंग अपने डीप वॉइस में कहता है, shall we dance वायन? वायन ब्लाश करते हुए यस कहती है। वायन तेयंग के हाथ होल्ड कर डांस फ्लोर पर आ जाता है। तेई वायन को कमर से पकड़कर अपने करीब खींच लेता है। दोनों बहुत क्लोज होकर डांस फ्लोर पर डांस कर रहे थे। पार्टी एटमॉस्फेयर बहुत ही हॉट और रोमांटिक हो गया था। जोंगकुक एंगर में वेटर के हाथ से विस्की के दो ग्लास अपने हाथ में उठा लेता है और तेयंग के तरफ स्ट्रेट घूरते हुए उसके के दोनों ग्लास पी लेता है। जेलसी से जोंगकुक के होल बॉडी वान होने लगता है। जोंगकुक अपने सीट से उठकर स्लोली वॉक कर डांस फ्लोर पर जाने लगता है। ओके गाइस, तो इस पार्ट को मैं यही एंड करती हूँ। आई होप कि आप लोग स्टोरी एंजॉय कर रही हो और आप लोग इसके लास्ट एपिसोड के लिए पूछ रही हो बार बार, क्यों आप लोगों को स्टोरी पसंद नहीं आ रही है क्या? क्या मैं इसे जल्दी से ख़त्म कर दूँ? ओके गाइस, मैं ज़्यादा अभी बात नहीं कर पाऊँगी क्योंकि बहुत बिज़ी हूँ, तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक, कमेंट और शेयर कर देना। और हाँ, चैनल को भी सब्सक्राइब किया करो। आप लोग बहुत स्लो हो, सब्सक्राइब धीरे धीरे कर रही हो। इतनी अच्छी स्टोरी देने का क्या फ़ायदा अगर सब्सक्राइब भी ठीक से ना करो तो। सब्सक्राइब किया करो। और thank you for watching. Good night my cooker babies, bye bye.